बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सबका चैनल में। आज की वीडियो को शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता हूँ। आपने देखा होगा बहुत सारे जनसेवा केंद्र जिनका मैंने सामने फ़ोटो दिखा रखा है आपको। तो इन केंद्रों में क्या होता है? जैसा कि आप फ़ोटो में देख सकते हैं, फोटोकॉपी, ऑनलाइन फॉर्म, पेंशन, यही सब काम ये लोग करते हैं। लेकिन मेन लाइसेंस इनका क्या होता है? ऑनलाइन फॉर्म का, जिसमें ये डोमिसाइल, राशन कार्ड, आधार, बुढ़ापा, विधवा, ठीक है। तो इसी प्रकार से सरकार द्वारा चलाई गई एक नई योजना के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो को बिना देर किए। इस काम का नाम है जन सुविधा केंद्र। ये मेनली बिजनेसमैन, छोटे दुकानदार, बड़े दुकानदार, मिनिमम जो सैलरी पे पाते हैं उन लोगों के लिए, हाई सैलरी लोगों के लिए जीएसटी तथा आईटीआर, पैन, जो इनकम टैक्स आईटीआर होती है, इन सब सुविधाओं के लिए इस केंद्र को बनाया जा रहा है और अलग-अलग शहरों में इसकी फ्रेंचाइजी लोग ले रहे हैं। और इस तरह से शुरुआती तौर पे आप बीस हज़ार से लेकर एक लाख रुपए तक कैसे पहुंचेंगे, इस वीडियो में मैं आपको इस बारे में पूरी जानकारी दूंगा। देखिए दोस्तों, कमाई करने से पहले कुछ क्वेश्चंस मैंने लिखे हैं आपके सामने हैं, वो इनके जवाब आप अपने मन में ज़रूर सोचिएगा। मैं सारे क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा हूँ, लेकिन कुछ बात यह है कि पहली बात कि आप कमाना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी मेहनत शुरुआत में करनी पड़ेगी, क्योंकि इस समय सीए और अलग-अलग लोगों ने, लेबर डिपार्टमेंट के वकीलों ने इन सब लोगों को अपना क्लाइंट बना रखा है। लेकिन आप इनको कम दाम पर अच्छी क्वालिटी की सर्विस जब प्रोवाइड करेंगे तो वो आपके पास आएंगे। तो इसके लिए आपको मेहनत ज़रूरी है दोस्तों, समझे ना। अब इस समय कोरोना काल जैसे चल रहा है और आगे भी चलेगा, तो ऑनलाइन जीएसटी हर किसी को भरनी ही पड़ेगी, चाहे उसकी चार लाख की इनकम हो या ना हो। पचास हज़ार से ऊपर जिसकी भी इनकम है दुकानदार की, उसको जीएसटी भरनी ही भरनी है। अब वो दो हज़ार रुपये सीए के पास खर्च करेगा और आप उसको एक हज़ार रुपये में ही या आठ सौ रुपये में उनको वो सर्विस दोगे, तो ऑब्वियस सी बात है धीरे धीरे आपका मार्केट वैल्यू, आपका मार्केट कैप बढ़ता ही जाएगा दोस्तों। आगे चलते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, आप एक पोर्टल अपने नाम पर रजिस्टर करवा लेते हो। अब आप सीए तो हो नहीं, तो आप ऑथराइज्ड नहीं हो उस काम को करने के लिए। उसी बात के जो है कमीशन आप लोगे, क्योंकि आप उन पेपर्स को स्कैन करोगे और पोर्टल के ऊपर अपलोड कर देंगे। अब जो सीए और मार्केट एनालिस्ट वहाँ बैठे हुए हैं सरकारी तौर पे, वो लोग आपके लिए आईटीआर और जीएसटी का काम करके आपको प्रिंट आउट दे देंगे। सिर्फ आपको करना क्या है, उस प्रिंट आउट को निकालना है और उस बंदे को दे देना है, और उससे जो भी आपका फीस है वो लेकर जमा करनी है इसमें, ठीक है। जैसे इसमें जीएसटी भरने की फ़ीस सात सौ नब्बे रुपये है, अब वो कहीं पे जीएसटी पंद्रह सौ बारह सौ की करवा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो सात सौ नब्बे रुपये वाला ऑप्शन चूज़ करेगा और सात सौ नब्बे में से फिफ्टी परसेंट जो है कमीशन वो आपको मिलेगा। तो आपको एक अच्छी कमाई का मौका है दोस्तों। जितने ज़्यादा आपके कस्टमर्स होते जाएंगे उतनी ज़्यादा आपको कमाई होती जाएगी। आगे बढ़ते हैं अगली स्लाइड पर। GST सुविधा केंद्र में आप पैन कार्ड एजेंसी भी मिल जाएगी आपको उसी रजिस्ट्रेशन पे। इस समय हमारे देश में 15 से 20 करोड़ लोगों के पास पैन कार्ड है, जबकि आबादी कितनी है आपको पता है। तो पैन कार्ड तो बनवाना ही बनवाना है सब लोगों को। तो ये आपकी हर महीने की सैलरी नहीं होगी इसमें, क्योंकि पैन कार्ड एक बार ही बनाएंगे। तो इस तरह से आप पैन कार्ड बना के भी अपनी कमाई कर सकते हैं। मेन काम इसका पैन कार्ड और जीएसटी का ही है दोस्तों, GST सुविधा केंद्र पर। लेकिन जो अलग से आप कमाई कर सकते हैं वो सब चीज़ें ही मैं आपको बता रहा हूँ। मनी ट्रांसफ़र एजेंट आप बन सकते हो, इसमें आप बैलेंस इंक्वायरी हो गई, मिनी एटीएम कैश विड्रॉल हो गया लोगों के लिए। जिन लोगों को नहीं आता है वो ऑब्वियस सी बात है जनसेवा केंद्र या फिर जीएसटी सेवा केंद्र पर ही आकर ये सब काम करेंगे और इससे भी आपका एक अच्छा खासा कमीशन बन जाता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे आते हैं टैक्स के बारे में। आईटीआर जब भरता है कोई इंसान तो ज़ीरो आईटीआर से लेकर जितनी भी बड़ी से बड़ी रकम की आईटीआर होती है वो अलग-अलग उसका चार्ज होता है, ठीक है, जो कि एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये तक हो सकता है। लेकिन यहाँ पर क्या शुरुआत है, सात सौ नब्बे रुपये से शुरुआत होकर बारह सौ रुपये तक की आईटीआर करी जाती है। और वही काम जब आपको कम दाम पे मिलेगा तो ऑब्वियस सी बात है आपके क्लाइंट्स बढ़ते रहेंगे। अब इसमें बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं दोस्तों, मैं क्या कहूँ, क्योंकि अगर आपको कोई बंदा पंद्रह सौ में आईटीआर करा रहा था तो वो अगर, उसको अगर आप बारह सौ भी कहेंगे तो वो आराम से राज़ी हो जाएगा करने के लिए। तो आपको तो पे सात सौ नब्बे ही करने हैं और उसमें भी आपको चालीस परसेंट मिल जाएगा कमीशन, और जो ऊपर से आपने कमाए वो अलग कमा रहे हैं आप। तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, लेकिन बस इसमें इतना है कि आपको पहले इसके बारे में रिसर्च कर लेनी है और अपने पास एक कंप्यूटर अच्छे से चलाना आना चाहिए। इसकी एक और सर्विस पर आते हैं दोस्तों। इसके तहत आप क्या कर सकते हो, सुविधा केंद्र से health insurance, car insurance, bike insurance, travel insurance, किसी भी तरह का इंश्योरेंस आप अच्छी अच्छी कंपनियों के साथ, इसमें एलआईसी से लेकर हर तरह की, ओरिएंटल से लेकर हर तरह की कंपनी है जिसमें भी आपका क्लाइंट इंटरेस्टेड है उसमें आप उसका इंश्योरेंस कर सकते हैं और इसमें भी आपको कमीशन मिल सकता है और अच्छा कमीशन मिलता है। लोग इंश्योरेंस की तरफ बहुत अच्छे से आते हैं। तो इसके बारे में भी आपको पूरी पूरी जानकारी लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा। अगली सुविधा जो आप इन अपने क्लाइंट्स को देंगे वो है लोन की सुविधा। सरकारी लोन से लेकर प्राइवेट लोन, हर तरह की कंपनीज इसमें जुड़ी हुई हैं, प्रधानमंत्री लोन वगैरह सब कुछ है इसमें। तो आप जो भी उन क्लाइंट को चाहिए, personal loan, home loan, कोई सा भी लोन हो आप उसको उसको प्रोवाइड करिए, उसको हेल्प करिए और उसके बदले में आप अपना कमीशन लीजिए। और सारा जो भी official और पेपर वर्क है वो GST सुविधा केंद्र का जो हेड ऑफिस है वहाँ से होकर आपको स्कैंड कॉपी मिल जाएगी। वेरी इजी दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट वर्क पे। ये बीच में फिर से मैंने ये वाला फ़ोटो इसलिए जोड़ा है दोस्तों, ये बताना चाहता हूँ मैं क्योंकि आप GST या जो दूसरे वर्क हैं वो एकदम से कैसे करेंगे। पहली बात तो आपको थोड़ी बहुत नॉलेज तो होगी इस बारे में। इसके अलावा फ्री में सरकार द्वारा आपको ऑनलाइन इसके बारे में पूरी जानकारी और ट्रेनिंग दी जाती है, तो ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत इजी सर्विस है दोस्तों, आप बहुत आसानी से इसको कर सकते हैं बशर्ते आपका इच्छा हो। अगली सर्विस है दोस्तों ट्रैवल एजेंट की। आप किसी भी बंदों के पास आपके क्लाइंट्स आपके फ़ोन करेंगे, ट्रैवलिंग के लिए बुकिंग कराएंगे, बस हो, प्लेन हो, ट्रेन हो, शिप हो, हर तरह की आप बुकिंग कर सकते हैं और उस पर भी एक अच्छा खासा कमीशन अर्न कर सकते हैं दोस्तों। बहुत अच्छी सर्विस है। अगली है इसकी सुविधा जो है वो है बिल पेमेंट की। हर तरह का बिल, डीटीएच हो, बिजली का बिल हो, फ़ोन का बिल हो, हर तरह के बिल, जल कर विभाग, होम लो, होम टैक्स, सारे टैक्सेस आप इसके ऑनलाइन आप इसमें जमा कर सकते हैं अपने क्लाइंट्स के। और इसमें क्लाइंट को जो अगर सौ रुपये का बिल है सौ ही रुपये जमा करेंगे आप, उनसे कुछ नहीं लेंगे, लेकिन आपको उस पर भी कमीशन एक मिल जाएगा। ये बहुत छोटा सा काम होता है दोस्तों, इस पर कमीशन आपको मिलेगा, बहुत पाँच मिनट में आप कर दोगे। बहुत अच्छी सर्विस है ये भी, इसका फ़ायदा भी उठाएं। अब हम लोग आ जाते हैं दोस्तों कमाई पर, जिसको मैंने स्टेप बाय स्टेप लिख दिया है इस फोटो में, आप इसको पढ़ें। अगर आप इन पांचों में से एक काम भी कर सकते हैं ना दोस्तों, तो आपको बीस हज़ार रुपये से कम तो आपकी फर्स्ट मंथ की इनकम होगी ही नहीं। और अगर आप ये इनमें से दो तीन काम कर पाए और अगर पाँचों पाँचों कर दिए तो, तो आपकी सैलरी एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगी। और अगर उससे कुछ कम कर पाते तो पचास साठ हज़ार तक आप आसानी से पहुंच सकते हैं दोस्तों। इसको ध्यान से पढ़िएगा, ओके। तो जो ये स्लाइड आपके सामने है, इसको मैंने बड़ी मेहनत से बनाया है कि जो पहले साल की फर्स्ट ईयर की जो आपकी इनकम एक प्रोजेक्शन मैंने बनाया है। अगर आप अच्छी मेहनत करते हो, दिन में अगर आप पाँच से छः घंटे इसको देते हो, अपने ऑफिस में बैठते हो, थोड़ा सा मार्केट में जाते हो, तो फिर आपकी अर्निंग इस तरह से हो जाएगी। कम से कम एक लाख से शुरुआत हो जाएगी आपकी पहले साल में, और ज़्यादा से ज़्यादा तो छः लाख सात लाख तक पहुंच सकती है, ठीक है। वो उस पर डिपेंड करेगा कि आप कैसा स्टाफ थोड़ा बहुत रख लेते हो, क्योंकि काम बढ़ जाएगा तो अकेले नहीं कर पाएंगे आप। तो ये एक जो GST सुविधा केंद्र कोई प्राइवेट और ये छोटी मोटी एजेंसी नहीं है, ये सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त, आपको रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। रजिस्ट्रेशन के बाद आप एक ऑथराइज्ड GST सुविधा केंद्र के संचालक बन जाएंगे। आपके आसपास जो जनसेवा केंद्र के संचालक आपके मित्रगण हैं उनसे आप पता करें, आप इसकी साइट पर जाकर पता करें। इसका official वीडियो मैं अपने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसका लिंक, उसको आप देखें, इसके बारे में पूरी जानकारी करें और उसके बाद ही आप कोई भी कदम उठाएँ दोस्तों, ठीक है। और ये मैं वीडियो इसीलिए बनाया दोस्तों, एक जेन्युइन चीज़ मुझे लगी, मैं खुद भी इस पर काम कर रहा हूँ दोस्तों और बहुत जल्दी फ्रेंचाइजी ले लूँगा, उसका वीडियो भी मैं आपको अपलोड कर दूँगा। तो इसको आप देखें, इसमें आपका ज़्यादा खर्चा भी नहीं है। कंप्यूटर या लैपटॉप होना चाहिए, एक प्रिंटर होना चाहिए और रजिस्ट्रेशन आपको कराना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन जो होता है दोस्तों वो 25 साल तक के लिए मान्य होता है, मतलब एक ही बार रजिस्ट्रेशन होता है जो कि आपका लाइफ लॉन्ग ही चलेगा, है ना। तो वो रजिस्ट्रेशन आपको लगभग 24 से पच्चीस हज़ार रुपये का पड़ता है दोस्तों, लेकिन आपका बिजनेस शुरू हो जाएगा और एक बढ़िया बिजनेस। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं दोस्तों, और सोचूंगा, मैं यही चाहता हूं कि आप लोग इसका फ़ायदा उठाएं। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। आपका दोस्त, नमस्कार, धन्यवाद।